राजस्थान में शुरू हुआ सियासी भूचाल थमने का नाम नहीं ले रहा है। अब सियासी गलियारों में इस बात की चर्चा शुरू हो गई है कि मध्य प्रदेश की कहानी राजस्थान में तो नहीं दोहराई जाएगी। दरअसल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और पूर्व डिप्टी सीएम सचिन pilot के बीच सीएम की कुर्सी को लेकर फिर से खींचतान की खबरें सामने आ रही हैं। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव को लेकर राजस्थान में कांग्रेस और सरकार में खींचतान ठीक वैसे ही है जैसे कभी मध्य प्रदेश में सामने आई थी। उस समय कांग्रेस के दिग्गज नेता ज्योतिरादित्य Scindia ने पार्टी की अंदरूनी कलह से त्रस्त होकर कांग्रेस छोड़ दी थी। mp के बाद राजस्थान में भी हालत वैसे ही बनते दिखाई दे रहे हैं। सीएम अशोक गहलोत और सचिन pilot दोनों गुट एक दूसरे के खिलाफ खुलकर सामने आ खड़े हुए हैं। बता दें कि कमलनाथ के एक बयान के बाद ज्योतिरादित्य Scindia अपनी ही पार्टी की सरकार के खिलाफ खुलकर मैदान में आ गए थे। उन्होंने सार्वजनिक तौर पर Scindia का सड़क पर उतरने का बयान आया था, जिसके बाद मीडिया के सवाल पर कमलनाथ ने दो टूक शब्दों में कहा था कि जिसे सड़क पर उतरना है उतर जाए। इसके बाद Scindia ने कांग्रेस छोड़ दी थी। Scindia के कांग्रेस छोड़ने का असर यह हुआ था कि कमलनाथ भी सीएम की कुर्सी से नीचे आ गए थे। अब राजस्थान में भी यही हाल बन रहे हैं। सचिन pilot अगर कांग्रेस से बगावत करते हैं तो अब तक की जादूगरी दिखाने वाले सीएम अशोक गहलोत और कांग्रेस की सरकार दोनों खतरे में पड़ सकती है। फिलहाल जो हालात बन रहे हैं वह उसी दिशा में संकेत करते दिखाई दे रहे हैं।